हेलो फ्रेंड्स, वेलकम है आपका हमारे YouTube channel knowledge with AALOK SINGH RAJPOOT में। महँगाई भत्ता, महँगाई राहत, सैलरी और पेंशन से रिलेटेड दिन भर की बहुत दस बड़ी खबरें आ रही हैं। दस की दस खबरें आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और साथ ही साथ कर्मचारियों और पेंशनर्स के वेतन में जो है पंद्रह परसेंट की वृद्धि भी हुई है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट ये वीडियो होने वाला है। पूरे वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में लास्ट तक। और अगर चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, सब्सक्राइब के इस रेड बटन को प्रेस करके साथ ही साथ हमारी वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए आप इस घंटे के निशान को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को सिलेक्ट कर लीजिए, तभी आपके पास हमारी वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आ पाएगी और आप हमारी वीडियोस को वॉच कर पाएंगे। आप हमारे चैनल पर Central Government Employees, state government employees, pensioners, family pensioners, defence, सैनिक सभी टाइप के कर्मचारियों के लिए हम न्यूज़ और इन्फॉर्मेशन लाते रहते हैं। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए। इसके अलावा मैं बता दूं, हमारे चैनल पे एक सर्वे चल रहा है। सर्वे क्या है बेसिकली आप उस, आप देख सक, आप, आप उसमें चौदह सौ लोगों ने करीब उसमें पार्टिसिपेट भी किया है। सर्वे में ये कि आप किस कैटेगरी के एम्प्लॉइज़ हैं, क्या आप सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ हैं, क्या आप स्टेट गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ हैं, पेंशनर्स हैं, फैमिली पेंशनर्स हैं, और क्या आप पोस्टल और रेलवे, रेलवे कर्मचारी हैं। तो मोस्टली मैं अभी इस सर्वे को हर वीडियो में बता रहा हूं ताकि उस वीडियो का मोटिव ये है सर्वे कराने का, ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा आपकी कैटेगरी के हिसाब से हम इन्फॉर्मेशन न्यूज़ प्रोवाइड करा पाएँ। क्योंकि अभी उसमें बहुत सारी कैटेगरी हो जाती है, लेकिन हम एक ही साथ वीडियो अपलोड कर देते हैं, जिससे बहुत सारे जो पेंशनर्स हैं और कर्मचारी हैं उनको प्रॉब्लम होती है। इसलिए उस सर्वे को जरूर फिल करें। आप कम्युनिटी पोस्ट में जाएंगे तो सर्वे आपको मिल जाएगा। चलिए आपको पहली न्यूज़ की तरफ लेके चलते हैं। पहली न्यूज़ जो आ रही है आप देख सकते हैं, Ministry of Labour and Employment की तरफ से जारी किया गया नोटिफिकेशन है। बेसिकली ये नोटिफिकेशन डीओपीटी की तरफ से भी कुछ दिन पहले जारी किया गया था और अलग-अलग डिपार्टमेंट और मिनिस्ट्री अपने अपने लेवल पर इस नोटिफिकेशन को अब जारी कर रहे हैं, जिसमें है कि अब आपका जो रोटेशनल ट्रांसफर है सभी ऑफिसर्स और स्टाफ का कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के चलते ग्रुप ए, बी और सी सभी का जो है रोटेशनल ट्रांसफर को, अ, जो है रोक दिया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं क्लियर लिखा हुआ है, no rotational transfer of officers, officer is to be effected till thirty four twenty twenty one except in the following circumstances. यानी आप, आप पहले जो आपके रोटेशनल ट्रांसफर होते थे वो अब आपके तीस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस तक किसी भी टाइप से किसी भी ऑफिसर का, चाहे आप ग्रुप ए में हो, ग्रुप बी में हो या ग्रुप सी में हो, किसी भी डिफरेंट ग्रेड्स के हो और किसी भी ऑफिसर्स में हो, कि कोई भी ऑफिसर्स हो, अब आपके जो है तीस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस तक के लिए रोटेशनल ट्रांसफर सरकार ने बंद कर दिए। लेकिन सरकार जो है कि दो अलग-अलग गवर्नमेंट ने दो अलग-अलग सर्कमस्टांसेस बताती हैं कि इन सर्कमस्टांसेस में अगर आप आते हैं तो आपका जो है रोटेशनल ट्रांसफर सरकार कर सकती है। पहला कि अगर कोई वैकेंसी ड्यू हो या कोई प्रमोशन हुआ हो या कोई रिटायरमेंट हुआ हो या एडमिनिस्ट्रेशन चाहे तो आपका, अ, जो ऑफिसर्स और स्टाफ हैं उनको जो, अ, जो है उनको रोटेशनल ट्रांसफ़र कर सकती है। दूसरा जो था कि आप देख सकते हैं कंपस बेस, कंपसनेट बेसिस पे, ग्राउंड्स पे आपकी या मेडिकल इमरजेंसी है या कोई फैमिली मेम्बर में कोई मेडिकल इमरजेंसी है तो उस सिचुएशन में भी आपका रोटेशनल ट्रांसफ़र सरकार कर सकती है। अदरवाइज तीस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस तक आपके रोटेशनल ट्रांसफ़र सरकार नहीं करेगी। चलिए दूसरी न्यूज़ की तरफ लेके चलते हैं। दूसरी न्यूज़ जो आ रही है आप देख सकते हैं, डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर यानी मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर की तरफ से 15 जुलाई 2020 को जारी किया गया ऑफिस मेमोरेंडम है, जहां पर सभी पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स के लिए एक राहत की खबर है। आपको पता है कि आपका जो पेंशन क्लेम आपकी होती है या पेंशन आपकी सैलरी अकाउंट में जो क्रेडिट होती है उसमें कुछ काम मैनुअली आपको किया जाता है और कुछ काम जो है आपका और कंप्यूटर के थ्रू यानी कि ऑनलाइन किया जाता है। तो सरकार ने बोला कि सरकार ने एक नई सुविधा यानी कि बोल सकते हैं कि एक नया सॉफ्टवेयर तैयार किया है जिसे भविष्य सॉफ्टवेयर कहा जाता है। इसके थ्रू अब जो है सभी सिविल जितनी भी मिनिस्ट्रीज हैं, डिपार्टमेंट हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट है, वो सभी इंश्योर करें कि उनकी जो पेंशन है सारी अब P F M S module pension module के थ्रू ही जाए, यानी सॉफ्टवेयर भविष्य सॉफ्टवेयर के थ्रू ही जाए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा जो काम है आपकी पेंशन का ऑनलाइन हो सके। क्योंकि इस टाइम पर कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक पीरियड चल रहा है तो पेंशनर्स को पेंशन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, इसलिए सरकार भी जो इंश्योर कर रही है और सभी सरकार ने बोला है कि डीओपीटी ने बोला है कि जो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने सॉरी बोला है कि सभी मिनिस्ट्री और डिपार्टमेंट ये इंश्योर करें कि अब जो है आप ज़्यादा से ज़्यादा भविष्य सॉफ्टवेयर के यूज़ करें और पी एफ एम एस जो मॉड्यूल है उसका थ्रू जितने भी आपके ई पी पी ओ वगैरह हैं सभी टाइम पर पहुँचाए जाएँ और जिससे सभी पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स की जो पेंशन है टाइम पर पहुँच सके। चलिए तीसरी न्यूज़ की तरफ लेके चलते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ जो आ रही है सभी ई सी एच एस कर्मचारियों या बेनिफिशरीज के लिए आ रही है। आप देख सकते हैं कि जो ई सी एच एस के बेनिफिशरीज हैं जिनमें बहुत सारे ऐसे बेनिफिशरीज हैं जिनको लॉन्ग जो बोल सकते हैं कि ट्रीटमेंट की ज़रूरत पड़ती है या बहुत लंबी बीमारी है, उनको सरकार ने टाइम टाइम पर जो है गाइडलाइंस भी जारी की थी कि आपको बाहर नहीं निकलना है, आप अंदर ही रहिए, आपकी जो मेडिसिन है वो आप परचेस कर लीजिए, सरकार बाद में उसका रिम्बर्समेंट कर देगी। तो उसी के रिगार्डिंग जो है पैरा आप देख सकते हैं पैरा टू में लिखा है, उन्होंने कई सारी चीज़ें क्लियर की है कि आप जो है आपकी जो आपका प्रिस्क्राइब्ड पॉलीक्लिनिक है या सर्विस हॉस्पिटल है या एम्पैनल्ड हॉस्पिटल है, उनमें आप जो है आप वहाँ से परचेस कर, वहाँ नहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अभी इस टाइम पे सोशल डिस्टेंसिंग सरकार ने बोला है कि मेंटेन करिए। तो आपकी जो मेडिसिन है उसको परचेस करने के लिए सरकार ने एक मंथ का और टाइम दिया है कि आप परचेस कर सकते हैं, आपको बाद में रिम्बर्समेंट कर दिया जाएगा। तो उसी के रिगार्डिंग नोटिफिकेशन है, आप देख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ लेके चलते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ जो आ रही है आप देख सकते हैं ministry of department of personnel and training D O P T की तरफ से चौबीस जुलाई दो हज़ार बीस को जारी किया गया नोटिफिकेशन है। और ये नोटिफिकेशन है सभी स्टेनोग्राफर्स जो है कैडर के लिए, जहां पर उनका उनको एडवांस इंक्रीमेंट सरकार प्रोवाइड कराएगी। आप देख सकते हैं हंड्रेड और एक सौ बीस की स्पीड में बेसिकली ये स्पीड होती है अलग अलग लेवल पे होती है, उसी हिसाब से आपकी ग्रेड पे तय होती है। और इसमें आप देख सकते हैं हंड्रेड और अस्सी, सौ और एक सौ बीस अलग अलग लेवल पर होती है। अगर आप अस्सी पर यहाँ पर देख सकते हैं अस्सी पर अगर आप सेलेक्ट हुए हैं तो आपको हंड्रेड के लिए होगी, हंड्रेड पर हुए हैं तो आपको एक सौ बीस के लिए आपका जो है टेस्ट होगा और आप उस टेस्ट को पास कर लेते हैं तो आपको एक एडवांस इंक्रीमेंट सरकार प्रोवाइड कराएगी। तो उसी के रिगार्डिंग नोटिफिकेशन है, आप सब्जेक्ट में देख सकते हैं। Advance increments granted to stenographers of subordinate offices on qualifying speech test in shorthand at hundred one twenty word per minute in the seven CPC scenario. तो उनको एडवांस जो है एक इंक्रीमेंट मिलेगा और आप, आप वो टेस्ट जो हो क्वालिफाइंग टेस्ट जो हुआ स्पीच टेस्ट उसको पास कर लेते हैं। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ लेके चलते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ जो आ रही है सभी बैंक के कर्मचारियों के लिए आ रही है, जहां पर उनकी सैलरी में पंद्रह फीसदी तक यानी पंद्रह परसेंट तक का बहुत बड़ा इजाफा किया गया है। तो सभी बैंक के कर्मचारियों के लिए बड़ी खुशखबरी आप देख सकते हैं इसमें न्यूज़ में, सरकारी बैंकों के कर्मचारियों की सैलरी में पंद्रह फीसदी के इजाफे का फैसला लिया गया है। बैंकों के कर्मचारियों को लेकर यह फैसला नवंबर 2017 से लागू होगा, यानी कि आप देख सकते हैं तीन साल का लगभग ढाई से तीन साल तक का आपको जो है एरियर भी प्रोवाइड किया जाएगा इसमें, क्योंकि ये फैसला दो हज़ार नवंबर दो हज़ार सत्रह से लागू होगा और साथ में आपकी सैलरी जो है पंद्रह फीसदी इंक्रीमेंट होगा। इंडियन बैंक एसोसिएशन और United Forum bank of bank union के बीच हुई मैराथन मीटिंग के बाद यह फैसला लिया गया है। सैलरी में यह इजाफा दो हज़ार सत्रह से दो हज़ार बाईस तक के लिए लागू होगा और उसके बाद रिवाइज किया जाएगा। बैंकिंग सेक्टर के जानकारों के मुताबिक सैलरी में इजाफे से सात हज़ार नौ सौ करोड़ रुपए का खर्चा आएगा और इससे इंडियन बैंक एसोसिएशन के राजकिरण राय और बैंक कर्मचारी यूनियनों के प्रतिनिधियों के बीच हुई मीटिंग में 15 परसेंट इजाफे पर सहमति बनी है। तो आप देख सकते हैं इससे बैंक में काफ़ी कर्मचारियों को फायदा होगा। और आगे देख सकते हैं इस फैसले से देश भर में सरकारी बैंकों के आठ लाख कर्मचारियों को फायदा होगा। बता दें कि हर साल पाँच हर पाँच साल में बैंक कर्मचारियों की सैलरी को रिवाइज किया जाता है। इंडियन बैंक एसोसिएशन और बैंक कर्मचारियों के बीच मतभेद के चलते इस बार सैलरी में रिवीजन लंबे समय से अटका हुआ था, जबकि यह नवंबर दो हज़ार सत्रह में ही होना था। दरअसल बैंक कर्मचारियों की मांग थी कि उनकी सैलरी में बीस फीसदी का इजाफा किया जाए, जबकि इंडियन बैंक एसोसिएशन ने बारह दशमलव पाँच फीसदी का प्रस्ताव दिया था। तो आप देख सकते हैं बैंक के कर्मचारियों के लिए जो है आठ लाख कर्मचारियों को बहुत ज़्यादा फायदा होने वाला है। उनकी सैलरी जो है दो हज़ार नवंबर दो हज़ार सत्रह से रिवाइज की जाएगी, साथ ही साथ वो है उनकी सैलरी में पंद्रह परसेंट का इंक्रीमेंट देखने को मिलेगा। बीच में ये नवंबर दो हज़ार सत्रह में होता है, लेकिन सरकार बोल रही थी, इंडियन बैंक एसोसिएशन ने बोला था कि साढ़े बारह बीस परसेंट का किया जाए, लेकिन इंडियन बैंक एसोसिएशन बोल रही थी कि साढ़े बारह परसेंट फीसदी का प्रस्ताव दिया जाए। हालांकि अब पंद्रह परसेंट पर जो है उनके बीच में अब समझौता हो गया है। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ लेके चलते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ जो आ रही है आप देख सकते हैं बिहार सरकार के कर्मचारियों के लिए आ रही है, जो जो कि जुलाई की जो सैलरी है उससे रिलेटेड है। आप देख सकते हैं इसमें कोरोना संकट के बीच बिहार सरकार के कर्मचारियों को जुलाई माह का पूरा वेतन दिया जाएगा। उप मुख्यमंत्री सुशील मोदी ने इसका ऐलान कर दिया है। डिप्टी सीएम ने कहा कि 16 जुलाई से 31 जुलाई के बीच लगाए गए लॉकडाउन के बावजूद जुलाई में कर्मचारियों को पूरा वेतन दिया जाएगा। पूरा वेतन रेगुलर और कॉन्ट्रैक्ट कर्मचारियों को भी दिया जाएगा। आगे आप देख सकते हैं यानी कि सरकार के फैसले के बाद सरकारी कर्मियों को लॉकडाउन अवधि का भी पूरा वेतन मिलने जा रहा है। मिस्टर सुशील कुमार मोदी के मुताबिक आउटसोर्स के मुताबिक तहत काम करने वाले कर्मियों को लॉकडाउन की अवधि के पहले की तय शर्तों के साथ ही भुगतान किया जाएगा।
कोरोना संकट के बीच अगली खबर आ रही है जम्मू कश्मीर से, जहां पर उनको ईद, अब ईद आने वाली है तो ईद से पहले ही जो है जुलाई माह का वेतन का पूरा आ, सरकार जो है पहले ही भुगतान करने वाली है। आप देख सकते हैं इसमें कोरोना संकट के बीच केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर के सरकारी कर्मचारियों को ईद से पहले जुलाई माह के वेतन का भुगतान किया जाएगा। सरकार ने तय किया है कि कर्मचारियों को तीस जुलाई के दिन सैलरी का भुगतान किया जाएगा। आगे आप इसी में देख सकते हैं, मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक वित्त विभाग के वित्तीय आयुक्त डॉक्टर अरुण कुमार मेहता ने आदेश दिया है कि तीस जुलाई को वेतन के अग्रिम भुगतान के लिए वेतन बिल उनतीस जुलाई को कोषागार में प्रस्तुत किए जाएं। यह आदेश उपराज्यपाल गिरीश चंद्र मुर्मू के निर्देश पर जारी किया गया है। यानी जम्मू कश्मीर के जो कर्मचारी हैं उनको तीस जुलाई के वेतन को जो है पहले ईद के चलते पहले से ही उनको जो है सैलरी उनको प्रोवाइड की जाएगी। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ लेके चलते हैं और इसी में देख लेते हैं आप। खास बात यह है कि कर्मचारियों को पूरी सैलरी का भुगतान किया जाएगा। मालूम हो कि इस साल बकरीद का त्यौहार एक अगस्त दो हज़ार बीस को मनाया जाएगा। कर्मचारियों को दो दिन पहले ही सैलरी मिलने से वह कोरोना संकट की इस घड़ी में आसानी से खरीदारी कर सकेंगे। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ लेके चलते हैं। नेक्स्ट न्यूज आ रही है जम्मू कश्मीर के कर्मचारियों के लिए आई थी। इसमें एक चीज़ और ऐड कर दी जाती है कि उल्लेखनीय है कि कोरोना संकट को देखते हुए जम्मू कश्मीर में वर्तमान वित्त वर्ष की दूसरी तिमाही यानी जुलाई से सितंबर में भी आवंटित बजट के कुल खर्चों को बीस प्रतिशत सीमित रखने को कहा गया था। खर्च को केवल कर्मचारियों के नियमित वेतन और पर सीमित रखने के लिए कहा गया था, जिसमें चिल्ड्रन अलाउंसेज भी शामिल हैं। तो आपको पता भी इस टाइम पे जो है सरकारें चाह रही है कि कम से कम खर्च में काम चला सके, तो उन्होंने बीस परसेंट तक सीमित रखने के लिए कहा था, जिसमें सरकार ने जो है चिल्ड्रन अलाउ जो चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंसेस उसमें भी सीमित रखने के लिए बोला है। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ लेके चलते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ जो आ रही है, सैनिकों के लिए सरकार ने बहुत बड़ी राहत की खबर दी है। देख सकते हैं आप इसमें सैनिकों को बड़ी राहत देते हुए केंद्र सरकार ने 10 साल से कम की नौकरी करने वाले जवानों को भी इनवैलिड पेंशन देने का फैसला लिया है। रक्षा मंत्रालय की ओर से दी गई जानकारी के मुताबिक ऐसे जवान जिन्हें शारीरिक या मानसिक रूप से अक्षम होने के कारण 10 साल की नौकरी पूरी होने से पहले ही बाहर कर दिया गया था, उन्हें इस फैसले से फ़ायदा होगा। तो आइए जानते हैं क्या होती है इनवैलिड पेंशन और किन किन सैनिकों को इसका होगा लाभ। क्या होती है इनवैलिड पेंशन, ये भी देख लीजिए आप। ऐसे सैनिक जिनकी सेवा के 10 साल पूरे ना हुए हों और उन्हें जख्मी होने या फिर मानसिक कमजोरी के चलते हटाने का फैसला लिया गया हो, उन्हें इस फैसले का लाभ हुआ। अब तक 10 साल का कार्यकाल पूरा करने वाले सैनिकों को यह पेंशन दी जाती थी। रक्षा मंत्री मिस्टर राजनाथ सिंह की ओर से इस प्रस्ताव को मंजूरी दे दी गई है। इस फैसले का लाभ ऐसे सैनिकों को मिलेगा जो चार जनवरी दो हज़ार उन्नीस या उसके बाद सशस्त्र सेना में सेवा में थे। और किन्हें मिलेगा लाभ ये भी देख सकते हैं आप। डिफेंस मिनिस्ट्री की तरफ से इस लिए गए इस फैसले से ऐसे सैनिकों को लाभ मिलेगा जो किसी शारीरिक अक्षमता या फिर मानसिक कमजोरी का शिकार हो गए हों या और उस स्थिति की चल, और उस स्थिति के चलते सेवा को न बढ़ा गया हो। रक्षा मंत्रालय के मुताबिक ऐसे सैनिकों को वापस अपनी ज़िंदगी में लौटना मुश्किल होता है और फिर आर्थिक स्थिति कमजोर होने के चलते स्थिति और बदहाल हो जाती है। ऐसे में इनवैलिड पेंशन के जरिए सैनिकों को आर्थिक मदद मिल सकेगी और वे आम नागरिक के तौर पर अपनी ज़िंदगी बेहतर ढंग से गुजार सकेंगे। ऐसे सैनिकों को इनवैलिड ग्रेचुटी दिए जाने का प्रावधान पहले ही सही था, लेकिन इनवैलिड पेंशन भी अब मिलेगी। यानी सरकार ने डिफेंस मिनिस्ट्री के अंतर्गत जो भी कर्मचारी आते थे वो किसी वजह से जो है कैपेबल नहीं रहते सेना के लिए, तो उन्होंने उनको जो है अब दस साल के जो है पहले ये था रूल कि दस साल की नौकरी होने के बाद ही आपको इनवैलिड पेंशन मिलती थी, लेकिन सरकार ने अब रूल ये बनाया है कि अब 10 साल से कम सर्विस वालों को भी इनवैलिड पेंशन मिलेगी, जिससे उनकी आर्थिक ज़िंदगी अच्छे से चल सके। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ की चल तरफ लेके चलते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ आ रही है उड़ीसा सरकार की तरफ से आ रही है, देख सकते हैं आप। उड़ीसा सरकार ने मंगलवार को श्रम और कर्मचारी राज्य बीमा विभाग के तहत उड़ीसा मेडिकल एवं हेल्थ सर्विसेज OHMS cadre और एलोपैथिक बीमा चिकित्सा अधिकारियों के चिकित्सा अधिकारियों की रिटायरमेंट की आयु बासठ वर्ष से बढ़ाकर पैंसठ वर्ष कर दी गई है। 7th Pay Commission के तहत वेतन पा रहे अधिकारी इस सुविधा का लाभ ले सकेंगे। हालांकि मेडिकल ऑफिसर की रिटायरमेंट एज में बदलाव फिलहाल उड़ीसा राज्य के लिए ही किया गया है। उसमें आगे आप देख सकते हैं राज्य में मेडिकल विभाग से संबंधित ऑफिसर बासठ वर्ष की जगह अब पैंसठ वर्ष की आयु में सेवानिवृत्त होंगे। राज्य सरकारें द्वारा जारी प्राप्त प्राप्त प्रेस विज्ञप्ति में जानकारी दी गई है कि OHMS संवर्ग के चिकित्सा अधिकारियों के साथ साथ LOP और ESI विभाग के तहत एलोपैथिक बीमा चिकित्सा अधिकारियों की सेवानिवृत्ति भी बासठ वर्ष से पैंसठ वर्ष के बीच बीच में कर दी गई है। इस बीच उड़ीसा के मुख्यमंत्री मिस्टर नवीन पटनायक ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से आप देख सकते हैं कि कटक और खोरधा जिले में कोविड नाइन्टीन स्थिति की समीक्षा की। तो आप देख सकते हैं कि जो कर्मचारी हैं बासठ वर्ष से पैंसठ वर्ष के बीच में रिटायरमेंट होंगे, यानी तीन साल का उनके एज में बढ़ोतरी की गई है। नेक्स्ट न्यूज जो आप देख सकते हैं इसमें जो फाइनेंस मिनिस्ट्री की तरफ से जो अलग-अलग आपकी जीपीएफ की इंटरेस्ट रेट होती हैं वो जारी की गई है। जैसा कि आपको पता है कि हर तीन महीने में यानी क्वार्टरली मंथ में सरकार जो है तीन मंथ की जीपीएफ रेट यानी कि जो भविष्य निधि है उसकी रेट सरकार जो है जारी करती है। तो आप देख सकते हैं एक जुलाई 2020 से तीस सितंबर 2020 तक के लिए जो भविष्य निधि इंटरेस्ट रेट है वो सात दशमलव एक परसेंट होगा और यह एक जुलाई 2020 से लागू होगी। तो आप देख सकते हैं बाकी कौन कौन सी भविष्य निधियाँ हैं जिन पर यह लागू किया जाएगा। तो देख सकते हैं आपने हमको हमने आपको दस की दस न्यूज़ बताई, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये वीडियो था, बहुत मेहनत लगती है ऐसे वीडियो बनाने में। आप इस वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर भी सभी के साथ करिएगा। ऐसी न्यूज़ और अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेगा। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.